आज की इस वीडियो में बताया है कि आपकी इस तरह से अपने यूटूब की प्लेइलिस्ट पर कोई भी थमनेल लगा सकती हो दोस्तों आपने यह सुनोगा कि जो आपकी प्लेइलिस्ट में सबसे उपर वीडियो होती है वो ही प्लेइलिस्ट का थमनेल बन जाता है लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कोई भी थमनेल अपने प्लेइलिस्ट पर कैसे रगा सकती है तो वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाली है तो प्लिस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजगा तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं तो इसके लिए आपको कोरूम ब्राउजयर में डेस्टोव वरजन में यूट्व ऊपन करने के बाद अभी आपको अपने चैनल के आइकन पर क्लिक करना है इसके बाद आप यहाँ पर यूटूब स्टूडियो पर क्लिक करेंगे दोस्तों आपको मेरे चैनल पर बहुती कम समय मेरे टेक्स रेलेटेट सबी वीडियो मिलते रहेगे अगर आपने इस चैनल को सस्क्राइब नहीं तो प्लीज सस्क्राइब कर लिजएगा तो इसके बाद आपको यहाँ पर इस प्लेइलिस्ट के आइकन पर क्लिक कर देने तो आपके सामने यहाँ पर यूटूब ओपन होगा YouTube open होने के बाद आपके समने दुबार से Chrome browser open हो जाएगा तो इसके बाद आपको यहापे 3Dot पर क्लिक करना है तो अभी आपको यहापे desktop site पर क्लिक कर देना तो आपने YouTube channel पर जितनी भी playlist बना रखे होंगे वो सब यहापे आजाएगी तो आपको जिसकी playlist पर अपना 100% thumbnail लगाना है तो इसके लिए आपको उसके सामने एड़िट पर क्लिक कर देना है तो इसके बाद आपके सामने वो playlist open हो जाएगी तो दोस्तों आप यहापे देख सकते हो जो इस playlist में सबसे उपर वीडियो है वो ही इस playlist का thumbnail बन चुका है तो चलिए अभी मैं आपको बता देता हूँ कि आप कोई भी थमने इस playlist पर कैसे लगा सकते हैं प्लेलिट पर आप वो ही थमने लगा सकते हो जो आपने उस playlist के अंदर वीडियो एड़ की होई है आप उन्मेंसे इकी की सी वीडियो का थमने अपनी playlist पर लगा सकती है उन्मेद करतों आपके लिये यह वीडियो बहुती को लाइक जुरूर कर दें जगा मैं मिल तो आपको किसी और न्यू वीडियो में तब तक के लिए जाहिंद